जय श्री राधा कृष्ण। कृष्ण का प्यारा मार्गशीर्ष महीना चल रहा है। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है कि महीनों में मैं स्वयं मार्गशीर्ष हूँ। मान्यता है कि इस महीने में किए गए पूजा पाठ से भक्त पर श्री कृष्ण की कृपा बरसती है। इसलिए इस महीने में नियमित रूप से फूल, फल, धूप, दीप, नैवेद्य और माखन मिश्री आदि अर्पित करके भगवान श्री कृष्ण की पूजा करनी चाहिए। अब आज इस वीडियो में हम मार्गशीर्ष महीने में आने वाली कृष्ण पक्ष की उत्पन्ना एकादशी के विषय में चर्चा करेंगे। इस साल 2024 में व्रत कब किया जाए, 26 नवंबर का या 27 नवंबर का, साथ ही आने वाले अन्य व्रत त्योहार कब मनाए जाएंगे, कब प्रदोष व्रत रखा जाएगा, मासिक शिवरात्रि व्रत और अमावस्या कब मनाई जाएगी, इन सभी विषयों पर चर्चा करेंगे। व्रत का पारण समय और शुभ पूजा का मुहूर्त समय भी बताऊंगी। बहुत सारी जानकारी एक ही वीडियो में मिलेगी, इसलिए प्लीज वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर आप हमसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर मैसेज करें और अगर आने वाले व्रत त्योहारों का रिमाइंडर, डेली का पंचांग और राशिफल अपने फोन पर पाना चाहते हो तो व्रत लिखकर 9821025751 पर Whatsapp मैसेज करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दो। अब चर्चा शुरू करते हैं। साल भर में कुल 24 एकादशी होती है और जिस साल अधिक मास होता है उस साल 26 एकादशी व्रत होते हैं। सभी एकादशियों के नाम और महत्व अलग अलग हैं। आमतौर पर जब किसी को एकादशी व्रत रखना होता है तो वो किसी भी शुक्ल पक्ष की एकादशी से इस व्रत की शुरुआत कर देते हैं, लेकिन वास्तव में एकादशी व्रत की शुरुआत उत्पन्ना एकादशी से करनी चाहिए। इसे ही पहली एकादशी माना जाता है। उत्पन्ना जैसे नाम से पता चलता है, इस दिन एकादशी माता का प्राकट्य हुआ था। एकादशी माता भगवान विष्णु से उत्पन्न हुई थी, इसी से इस एकादशी का नाम उत्पन्ना एकादशी पड़ा। जो लोग एकादशी व्रत शुरू करना चाहते हैं उनके लिए उत्पन्ना एकादशी के व्रत से शुरू करना बहुत फलकारी होता है। उत्पन्ना एकादशी 2024 का शुभ मुहूर्त बताने से पहले आपको एकादशी तिथि का समय बता। एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 26 नवंबर 2024 को 1:01 AM पे और एकादशी तिथि का समापन हो रहा है 27 नवंबर 2024 को 3:47 AM पे। अब AM का मतलब हो गया अर्धरात्रि में, ठीक है ना। तो 26 नवंबर को जब तिथि, मतलब 25 नवंबर की लेट नाइट समझ लो या 26 नवंबर की अर्ली मॉर्निंग समझ लो, उसमें एकादशी तिथि शुरू हो रही है और 27 नवंबर को, 26 नवंबर की लेट नाइट कह लो या 27 नवंबर का सुबह का ब्रह्म मुहूर्त समय कह लो, उसमें एकादशी तिथि खत्म हो रही है।
इस तरह से 26 नवंबर को पूरे दिन की एकादशी है, सूर्योदय में एकादशी है। इसी से सभी संप्रदायों में सामर्थ और वैष्णव एक ही दिन एकादशी व्रत का पालन किया जाएगा। इस बार कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई दो एकादशी नहीं है, कोई दशमी युक्त या द्वादशी युक्त एकादशी नहीं है, पूरे दिन की एक ही एकादशी है। अगर मुख्य मंदिरों की बात करूं तो खाटू श्याम जी मंदिर सीकर में, बांके बिहारी जी मंदिर वृंदावन में, राधा रमन जी मंदिर वृंदावन में, निम्बक संप्रदाय में, इस्कॉन में, गौरिया मठ में, उज्जैन में, सभी धार्मिक स्थलों में उत्पन्ना एकादशी व्रत मंगलवार 26 नवंबर को ही मनाई जाएगी। उत्पन्ना एकादशी वाले दिन वैतरणी व्रत भी होता है। इस व्रत की पूरी जानकारी आपको अपनी पूजा विधि वाली वीडियो में दूंगी, पर शॉर्ट में समझ लो, जब भी शरीर छोड़कर हम ठाकुर जी के धाम जाते हैं तब बीच में हमें एक वैतरणी नदी मिलती है। बिना कष्ट ये वैतरणी नदी आराम से पार हो जाए, इसी से वैतरणी व्रत किया जाता है। बहुत ही फलकारी होता है। जो वैसे एकादशी का व्रत नहीं करते हैं वो सिर्फ वैतरणी व्रत भी कर सकते हैं। अब व्रत किस तरह से करना है, व्रत के नियम क्या है, वो आपको अपनी अगली पूजा विधि वाली वीडियो में बताऊंगी। अब अगर मैं शुभ मुहूर्त समय की बात करूं तो इस साल उत्पन्ना एकादशी पर 3 शुभ योगों का निर्माण हो रहा है। सबसे पहले है प्रीति योग, जो प्रातःकाल से शुरू होगा और दोपहर 2:14 पे खत्म होगा। इसके बाद में है आयुष्मान योग बनेगा, जो अगले दिन दोपहर तक रहेगा। एकादशी तिथि में द्विपुष्कर योग 27 नवंबर को सुबह 4:35 से सुबह 6:54 तक भी है, मतलब ये पारण के समय रहेगा। उत्पन्ना एकादशी पर हस्त नक्षत्र प्रातःकाल से लेकर 27 नवंबर को सुबह 4:35 तक है। उसके बाद चित्रा नक्षत्र है। इसमें लक्ष्मी नारायण की पूजा आराधना करने का विशेष महत्व है। भक्तों की सभी मन की इच्छाएं पूरी होती है, घर परिवार में सुख समृद्धि और खुशियां आती हैं। उत्पन्ना एकादशी पर ब्रह्म मुहूर्त 5:05 AM से 5:49 AM तक है। इस दिन का शुभ समय यानी अभिजीत मुहूर्त दिन में 11:47 से दोपहर में 12:29 तक का है। उत्पन्ना एकादशी की पूजा आप प्रीति योग में करें, बहुत फलकारी है। व्रत के दिन लाभ उन्नति मुहूर्त सुबह 10:49 AM से दोपहर में 12:08 PM तक का है। वहीं अमृत सर्वोत्तम मुहूर्त दोपहर में 12:08 से 1:27 PM तक है। अब अगर अशुभ समय की बात करूं तो राहु काल दोपहर में 2:46 से 4:05 तक का है। गुलिक काल दोपहर में 12:08 से दोपहर में 1:27 का है।
अब हम चर्चा करते हैं कि अपने एकादशी व्रत का पारण मतलब व्रत को खोले कब। तो देखो, 26 नवंबर को जब हम अपने उत्पन्ना एकादशी व्रत का व्रत रखेंगे तो इस व्रत को हम 27 नवंबर दिन बुधवार को दोपहर में 1:12 से 3:18 के बीच में कभी भी खोल सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। अब आप प्रश्न करोगे कि हमें एकादशी का व्रत तो सुबह सूर्योदय के बाद ही खोल लेना चाहिए, तो 27 तारीख को हम दोपहर तक क्यों रुके? तो देखो, इस बार पूरे दिन की एकादशी है जो सुबह ब्रह्म मुहूर्त के समय में 27 तारीख को सुबह खत्म हो रही है, ठीक है। तो ऐसे में हमें हरिवासर समय जो द्वादशी तिथि की 1/4 अवधि होती है उसके खत्म होने का इंतजार करना है। उत्पन्ना एकादशी के पारण के दिन मतलब 27 नवंबर को हरिवासर समाप्त होने का जो समय है वो सुबह 10:26 का है। उसके बाद शुभ मुहूर्त में हम अपना व्रत खोलते हैं। अच्छा, कई संप्रदायों में व्रत पारण समय 10:26 AM से बताया जा रहा है। आप इस समय में भी पारण कर सकते हो, पर किसी भी हालात में पारण 10:26 AM से पहले नहीं करना। हरिवासर समय समाप्त होने के बाद ही हमें अपना व्रत खोलना चाहिए। हरिवासर समय समाप्त होने से पहले व्रत खोलने से व्रत का पूर्ण फल हमें नहीं मिलता, हमें दोष लगता है, याद रखना। मासिक प्रदोष व्रत गुरुवार 28 नवंबर को रखा जाएगा। इसे गुरु प्रदोष व्रत कहा जाएगा। प्रदोष पूजा का जो शुभ मुहूर्त समय है वो 5:24 PM से 8:06 PM के बीच का समय है। ये समय अवधि 2 घंटे 41 मिनट की है। अब मासिक शिवरात्रि व्रत की चर्चा करते हैं। मासिक शिवरात्रि व्रत 29 नवंबर दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो रही है 29 नवंबर को 8:39 AM पे और मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि समाप्त हो रही है 30 नवंबर को 10:29 AM पर। इसीलिए व्रत, क्योंकि प्रदोष काल की पूजा का विशेष महत्व होता है, इसीलिए 29 नवंबर को व्रत रखा जाएगा। प्रदोष काल की पूजा का जो शुभ मुहूर्त समय है वो 11:41 PM से 12:35 AM के बीच का समय है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। ये समय अवधि 54 मिनट की है। अब चर्चा हम अमावस्या तिथि की करते हैं। तो देखो, 30 नवंबर और 1 दिसंबर 2 दिन की अमावस्या तिथि होगी, जिसमें 30 नवंबर को पितृ कार्य अमावस्या होगी और 1 दिसंबर को स्नान दान अमावस्या करने की सलाह दे रहे हैं। अपनी राय बताने से पहले आपको अमावस्या तिथि का समय बता देती हूँ। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि शुरू हो रही है 10:29 AM को 30 नवंबर को और समाप्त हो रही है 11:50 AM को 1 नवंबर को।
इसी में देखो, क्योंकि सूर्योदय में 1 नवंबर को होगी, सुबह अर्ली मॉर्निंग से ही लग जाएगी। और 30 तारीख की बात करूं तो उसमें 11 बजे के समय पे है, मतलब 10 10:30 बजे के समय पे है, 10:29 पे अमावस्या तिथि लगेगी। तो इसीलिए हम पूरी तरह अमावस्या 1 दिसंबर दिन रविवार को मनाएंगे। स्नान, दान, पितृ तर्पण, ब्राह्मण भोजन सब इसी दिन करेंगे। सूर्योदय में अमावस्या तिथि है, शुभ संयोगों के साथ है। इस दिन अमावस्या कार्य करना ज्यादा उचित रहेगा हमारी राय। इसी के साथ मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन है तो प्लीज हमें लिखें। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो करें। Please like, share and subscribe. Thank you. जय श्री राधा कृष्ण।